ऐसा ना समझे कि चेहरा दिखा के ही वीडियो यूट्यूब के सक्सेसफुल हो सकते हैं, बिना चेहरा दिखाए भी बहुत सारे यूट्यूब चैनल सक्सेसफुल होते हैं। इसकी जब आप ग्रोथ देखोगे तो आप बहुत चक्के रह जाओगे, क्योंकि मैं भी बहुत चक्का रह गया। अर्निंग के पर्सपेक्टिव से हमारा 2021 साल सबसे बेस्ट रहा। यूट्यूब से रिलेटेड भी आपको बहुत सारी चीजें पता चलेगी कि कैसे ये यूट्यूब चैनल इतना सक्सेसफुल इतनी जल्दी हुआ। मैंने बोला था कि मैंने जो 44,000 रुपीस का जो गवर्नमेंट Expired Domain लिया था वो ये है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और शानदार वीडियो में। और आज के वीडियो में हम बताने वाले हैं 2021 में मेरी अर्निंग कितनी है। ये सारी अर्निंग हम इस चैनल की बताने वाले हैं, प्लस कुछ और चैनल्स हैं उसकी लाइफ टाइम अर्निंग आपके सामने शो करने वाले हैं। और इसके अलावा हम बहुत सारी चीजें शेयर करने वाले हैं जिससे आपको पता चलेगा कि क्यों ये YouTube channel इतना सक्सेसफुल हुआ और कैसे आप भी ब्लॉगिंग की सारी चीजें तो मैं बताता ही रहता हूं, YouTube से रिलेटेड भी आपको बहुत सारी चीजें पता चलेगी कि कैसे ये YouTube channel इतना सक्सेसफुल इतनी जल्दी हुआ। तो अगर मेरे आप पुराने सब्सक्राइबर हैं तो आपको पता होगा कि ब्लॉगिंग में मैंने बताया कि दीपावली एक दिन में ही नहीं इतना अच्छा ब्लॉग बन गया, उसके पीछे मेरे बहुत सारे फेल्ड ब्लॉग्स थे। इसी तरीके से ये जो YouTube channel है इसके सक्सेसफुल होने के पीछे भी मेरे बहुत सारे फेल्ड YouTube channel हैं। उन सारे YouTube channel का भी पूरा पूरा डेटा मैं आपके सामने आज रखने वाला हूं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा जो शायद काफी लोगों को पता हो, मेरा एक YouTube channel Deepawali brand. Currently इस चैनल पे 8 लाख से ऊपर सब्सक्राइबर हैं। और अगर मैं आपको एनालिटिक्स पे जाऊं, इसका मैं लाइफ टाइम डेटा आपको दिखाता हूं। इसका जो लाइफ टाइम डेटा है उसके हिसाब से इसमें 56.1 मिलियन व्यूज हो चुके हैं और 10,000 डॉलर के ऊपर हम कमा चुके हैं। अब मैं इसको फेल्ड यूट्यूब चैनल क्यों बोल रहा हूं? मैं फेल्ड इसलिए बोल, बहुत सारे रीजन इसके फेल होने के। तो पहला तो ये क्योंकि इसमें अभी व्यूज नहीं आ रहे हैं। अब व्यूज क्यों नहीं आ रहे हैं उसका रीजन ये है कि पहला हमारा यूट्यूब चैनल था, हमने चालू किया और ये हमने मल्टी निश पे चालू कर दिया। अब मल्टी निश क्या होता है कि उस समय चल जाया करता था यूट्यूब चैनल में। अभी अगर आप किसी भी सोशल मीडिया टाइप की चीज यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टा में काम करेंगे तो चलने के कम चांसेस हैं। ब्लॉगिंग में मल्टी निश अभी भी सक्सेसफुल हो सकती है। तो इसमें अगर आप देखेंगे कि हुआ क्या कि इसमें व्यूज आना बंद हो गए। तो पहला रीजन तो ये था कि हम इसमें कंसिस्टेंट नहीं थे। दूसरा रीजन ये था कि कभी हमने चेहरा दिखा के ये चैनल वीडियोस बनाए नहीं इस चैनल पे। क्यों नहीं बनाए? क्योंकि उस समय हमें ज्यादा आइडिया भी नहीं था और हमारे अंदर कॉन्फिडेंस भी नहीं था। और जो हमारी टीम थी वो वॉइस ओवर करके वीडियोस बनाती थी, प्लस उसमें भी कंसिस्टेंसी नहीं थी। कंसिस्टेंसी अकेले ये नहीं होती वीडियो डालने में। अच्छा एक चीज और, ऐसा ना समझे कि चेहरा दिखा के ही वीडियो यूट्यूब के सक्सेसफुल हो सकते हैं, बिना चेहरा दिखाए भी बहुत सारे यूट्यूब चैनल सक्सेसफुल होते हैं।
क्योंकि वो कंसिस्टेंट रहते हैं। कंसिस्टेंसी अकेले वीडियो डालने से नहीं होती है, कंसिस्टेंसी आपकी वॉइस से भी होती है और कंसिस्टेंसी आपके डेटा पे भी होती है कि आप किस हिसाब से उसी पैटर्न पे जो आपके यूजर को पसंद आ रहा है वो डेटा डालते रहते हैं। ओके, तो ना हम इसमें कंसिस्टेंट थे, ना हम इसमें सीरियस थे, हम इसमें सीरियस भी नहीं थे, हमने बस बना दिया और बहुत जल्दी इसमें हमने एक लाख सब्सक्राइबर बना लिए थे, तो हम ओवर कॉन्फिडेंट भी हो गए थे। ओके, अभी इस चैनल पे आप देखेंगे कि मैंने खुद इंटरेस्ट जाहिर किया है और मेरे जो यूट्यूब शॉर्ट्स थे, जो मैं लर्न एंड अर्न में मोटिवेशनल शॉर्ट्स डालता था, वो अब इस चैनल पे डालने लग गया हूं। मैं इंस्टा रील पे भी सेम वीडियोस डालता हूं, वहां पे बहुत ज्यादा मुझे सक्सेस मिल रही है। और आप देखिएगा कि धीरे-धीरे ये यूट्यूब चैनल भी ग्रो होगा, क्योंकि इसके पीछे मेरी पर्सनल ब्रांडिंग लगी हुई है, इस तो इससे इस यूट्यूब चैनल को आगे जाके बहुत फायदा मिलने वाला है। तो इस चैनल से सिर्फ मुझे फायदा नहीं होगा, अब आप लोगों को भी बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा अगर आप मेरे लॉयल सब्सक्राइबर हैं तो, अगर आप मेरे वीडियोस देखते हैं। अगर आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो आपने देखा होगा कि मैं एक प्रोग्राम भी बना रहा हूं कि कैसे आप अपनी स्टोरी या फिर अपने किसी प्रोडक्ट की स्टोरी, ये यूट्यूब चैनल भी आगे बहुत अच्छे व्यूज आने वाले हैं इसमें, तो आप अपनी स्टोरी इस चैनल पे डाल पाओगे। उसका प्रोसेस कैसा होगा, हम सिलेक्शन कैसा करेंगे, अभी मैं कंफ्यूज्ड हूं, तो अगर आप लोगों को आइडिया है तो प्लीज हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। दूसरी चीज कि अगर आपके पास ऐसा आठ लाख वाला सब्सक्राइबर बेस वाला यूट्यूब चैनल होता तो क्या आप उसे एक फेल्ड यूट्यूब चैनल मानते हैं या नहीं, ये भी कमेंट बॉक्स में हमें बताएं। दूसरा हमारा जो फेल्ड यूट्यूब चैनल था वो था बिजनेस आइडिया। अब इसको क्यों मैं बोल रहा हूं फेल्ड, ये तो निश बेस्ड था, सिर्फ इसमें हमने एक करेक्शन किया कि ये निश बेस्ड था, बाकी सारी प्रॉब्लम्स इसमें थी। कंसिस्टेंसी वॉइस की नहीं थी क्योंकि मेरी टीम काम कर रही थी, प्लस हम सीरियस भी नहीं थे इसमें। ओके, थोड़े बहुत वीडियोस इसमें आप देखेंगे कि हमने कंसिस्टेंसी पाने की कोशिश करी, पर हम फिर भी कंसिस्टेंट इसमें नहीं रह पाए, तो इस वजह से ये चैनल फेल हो गया। अब अगर हम इसका डेटा आपको दिखाएं, इसमें पांच लाख करंट सब्सक्राइबर हैं, मतलब मैं टोटल बोल रहा हूं कि 1.3 मिलियन सब्सक्राइबर बेस मेरे पास पड़ा हुआ है और मैं उस पर कुछ भी काम नहीं कर रहा हूं क्योंकि बहुत सारी गलतियां हमने उसमें ऑलरेडी कर दी थी। अगर इसका हम लाइफ टाइम अगर आपका डेटा दिखाएं तो आप देखेंगे कि अगेन इसमें 16.6 मिलियन व्यूज आए हैं और 6000 डॉलर से ऊपर हम ऑलरेडी कमा चुके हैं। दीपावली ब्रांड में भी अभी हम मंथ ऑन मंथ पैसे कमा रहे हैं, इसमें भी हम मंथ ऑन मंथ पैसे कमा रहे हैं, पर मैं इसको एक फेल्ड यूट्यूब चैनल बना रहा हूं। ओके, अब इन दोनों फेल्ड यूट्यूब चैनल होने के बाद बहुत सारे मैंने रीजंस बताए थे, सारे रीजंस कैप्चर करके अब हमने एक थर्ड यूट्यूब चैनल बनाया जिसमें मैं कंसिस्टेंट भी रहने वाला था, हम चेहरा भी दिखाने वाले थे और हम सीरियस भी थे। वो चैनल है अंजनी टॉय वर्ल्ड। अब अंजनी टॉय वर्ल्ड में हम सीरियस थे, हमने सारी चीजें काम करी, पर फिर भी ये चैनल फेल हो गया। क्यों हुआ? इसमें 14,000 सब्सक्राइबर हैं। अगर आप इसके करंट अभी व्यूज वगैरह देखेंगे तो आप देखेंगे कि इसमें व्यूज ना के बराबर आ रहे हैं, पर अगर मैं इसको फिल्टर आउट करूं, अगर आप देखेंगे कि हाईएस्ट व्यूज कितने हैं तो 4 लाख, 2 लाख, 2.5 लाख के गए थे। क्यों गए थे? क्योंकि हम इस चैनल पे डेस्परेट थे सक्सेस होने लिए। तो हमने तो क्या किया, पीछे से ऐड चलाना लग गए कि हमें लगा कि हम तुरंत ही बहुत सारा सब्सक्राइबर बेस बना लें। ऐड चलाने से जो कुछ पॉजिटिव इंपैक्ट आपको आता है पर कुछ नेगेटिव इंपैक्ट भी आता है। वो सारी चीजें हमने इस चैनल के फेल होने के बाद सीखी। अगर आप भी अपने यूट्यूब चैनल या ब्लॉगिंग के लिए ऐड चला रहे हैं तो आप ध्यान रखें कि इससे ऐड चलाने के बाद भी आपके चैनल या ब्लॉग को बहुत सारे नुकसान हो सकते हैं। क्या आप जानना चाहते हैं कि वो सारे नुकसान क्या हैं? तो प्लीज आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं अगर आप ऐड रन करते हो तो। अब ये जब सारी चीजें हो गई तब हमने अपना एक और जो आपका सबसे चहेता चैनल है learn and earn with Pavan Agrawal start किया। 2021 मेरे लिए सबसे अच्छा साल रहा यूट्यूब के लिए। वो क्यों रहा? वो लर्न एंड अर्न की वजह से रहा। अब आपने देखा कि हमने कितने सारे फेलियर्स देखे यूट्यूब में। अब हमें सारी चीजें पता चल गई थी कि हमें किस तरीके से काम करना है, कैसे कंसिस्टेंसी अपनाना है, वीडियो एडिटिंग वगैरह भी हम सारी चीजें सीख चुके थे, हमारे पास टीम बन चुकी थी। तो ये सब सारी चीजें सीख के प्लस इसके सक्सेसफुल होने के पीछे, लर्न एंड अर्न के सक्सेसफुल होने के पीछे दीपावली भी एक बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि उसी से ही हमें सारी ब्लॉगिंग की सारी चीजें पता चली। तो आपने देखा कि कैसे एक फेल्ड ब्लॉगिंग की वजह से हमने दीपावली बनाई और उसकी वजह से ये चैनल बना, प्लस हमारे कुछ फेल्ड यूट्यूब चैनल थे, तो हम आज इस पोजीशन पे हैं। इसकी जब आप ग्रोथ देखोगे तो आप बहुत चक्के रह जाओगे, क्योंकि मैं भी बहुत चक्का रह गया। अर्निंग के पर्सपेक्टिव से हमारा 2021 साल सबसे बेस्ट रहा। इसी साल न्यू ईयर पे मैंने रेजोल्यूशन लिया था कि मैं 100 ब्लॉग रिव्यू करूंगा और हमें पूरी की पूरी एक थीम मिल गई थी कि कैसे हमें इस यूट्यूब चैनल को आगे बढ़ाना है। आपको तो बहुत ज्यादा हेल्प हो ही रही है इस यूट्यूब चैनल से, मेरी भी पर्सनल और फाइनेंशियल बहुत ज्यादा ग्रोथ हो रही है। अब अगर आप देखेंगे, बहुत सारे लोग कुछ अगर इस वीडियो को देख रहे हो तो वो कहेंगे कि मेरा जो मेन चैनल है learn and earn with Pavan Agrawal, उसका कंटेंट बहुत अच्छा है, इस वजह से ये ग्रो किया। ऐसा नहीं है, कंटेंट के साथ जो हमने फेल होने से सारी चीजें सीखी थी वो भी बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आपका चैनल फेल हो रहा है, यूट्यूब चैनल, या आपका ब्लॉग फेल हो रहा है, तो आप ये कभी भी ना सोचें कि आपके कंटेंट में खराबी है। कुछ ना कुछ मिस्टेक्स आपने करी होंगी जिस वजह से ये प्रॉब्लम आई। ब्लॉगिंग में तो सारी मिस्टेक्स हम बताते ही हैं ब्लॉग रिव्यू में, प्लस हमारा जो फ्री ब्लॉगिंग का कोर्स चल रहा है उसमें भी हम सारी बेसिक्स चीजें बताते हैं। पर अगर आपको चाहिए कि यूट्यूब से रिलेटेड भी जो फेलियर्स हैं और लर्निंग्स हैं और टिप्स एंड ट्रिक्स हैं मैं इस चैनल पे दूं, तो प्लीज कमेंट करें कि क्या मुझे इसी चैनल पे वो सारी चीजें डालनी चाहिए या इस चैनल पे सिर्फ और सिर्फ मैं ब्लॉगिंग से रिलेटेड ही फोकस करूं। तो प्लीज मेरे लिए भी ये फीडबैक है, आपके फीडबैक मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, तो ये प्लीज कमेंट करके हमें बताएं कि क्या मुझे टिप्स एंड ट्रिक्स तो अलावा अलग चीज हो गई कि क्या मुझे इसी तरीके से यूट्यूब चैनल के भी रिव्यू करना चाहिए कि नहीं, प्लीज हमें बताएं। अब मैं आपको बताऊं कि ये जो सारे फेलियर्स थे, इससे मैंने एक चीज सीखी कि अच्छा इसका निश, मैंने बोला निश बहुत जरूरी है, इसका निश अकेले ब्लॉगिंग नहीं है, इसका niche make money online. Okay, make money online से मुझे रियलाइज हुआ कि दो चीजें अलग-अलग चलनी पड़ेगी। कुछ चीजें मुझे रिकमेंडेशन के हिसाब से चलना पड़ेगा। अच्छा, यूट्यूब में जो व्यूज आते हैं दो तरीके से आते हैं, बहुत सारे तरीके से आते हैं, पर दो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। एक होता है रिकमेंडेशन, कि जब आप यूट्यूब खोलते हो, ब्राउज फीचर जब देखते हो तो आपको वहां पे वीडियोस दिखते हैं, तो वो रिकमेंडेड वीडियो हो गए। और दूसरे होता है आप सर्च करते हो, आपको पर्टिकुलरली कोई चीज सर्च करनी है कि काजू कतली मिठाई कैसे बनानी है, ओके, तो ये सर्च हो गया। और रिकमेंडेशन हो गया कि बंदे को कोई आइडिया नहीं है, वो बस ब्राउज कर रहा है, तो यूट्यूब रिकमेंडेशन में वीडियो दिखाता है। ओके, तो मुझे धीरे इन फील्ड की वजह से पता चला कि दोनों एंटायरली डिफरेंट है। आपको है ना, अगर एक ही निश पे अगर बनाना है, करना है काम, तो आपको हो सकता है दो अलग-अलग चैनल बनाने पड़े। मेक मनी ऑनलाइन में आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा एसईओ से रिलेटेड वो डेटा बताते हैं, बहुत अच्छा ब्लॉग से रिलेटेड डेटा बताते हैं, पर वो उस चीज को मिस कर दे रहे हैं कि वो सर्च को और रिकमेंडेशन को मिक्स करते हैं। ये मिस्टेक को रेक्टिफाई करने के लिए मैंने अपना एक और चैनल बनाया जिसको कि काफी लोग जानते हैं, जिसका नाम अभी करंटली है पवन अग्रवाल डिजिटल। ये चैनल आपको दिख रहा होगा पवन अग्रवाल डिजिटल। ये पूरा का पूरा सर्च पर्सपेक्टिव से बना है। जैसे एसईओ में रिलेटेड होता है कि इंटरनल लिंक क्या है, एक्सटर्नल लिंक क्या है, साइलो स्ट्रक्चर क्या है, जनरेट प्रेस में थीम कौन सी डालनी है, ये क्या करना, वो क्या करना, तो इस टाइप की सर्चेबल सारे कीवर्ड पे हम इधर डेटा डालने वाले हैं। शुरू में हमने इसका नाम पवन अग्रवाल शॉर्ट्स रखा था, परंतु अब इसका नाम चेंज करके हमने पवन अग्रवाल डिजिटल रख दिया है। ब्रांडिंग, नेमिंग ब्रांडिंग में मैं बहुत खराब हूं, क्योंकि मुझे learn and earn with Pawan Agarwal भी बहुत सारे लोग, मेरे बहुत शुभचिंतकों ने बोला है कि अच्छा नाम नहीं है, इतना लंबा लंबा नाम कोई ब्रांड हो नहीं सकता है। मुझे कुछ नहीं नाम सूझ रहा था तो मैंने ये नाम रख दिया। इसमें भी मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था तो इसमें मैंने नाम पवन अग्रवाल डिजिटल रख दिया। तो अब कुछ लोगों को क्लियर हो गया होगा कि मैं दो अलग-अलग चैनल क्यों बनाया हूं, मेक मनी ऑनलाइन या एसईओ से रिलेटेड। तो मुझे लग रहा है कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अब मैं अपना मेन चैनल जो learn and earn with Pawan Agarwal है उसका कुछ डेटा आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं। कि डेटा देखेंगे, जैसे व्यूज के पर्सपेक्टिव से मैं आपको बताऊं कि हाईएस्ट व्यूड वीडियो हमारा आज की तारीख में जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो 6 लाख के आसपास है, जो हमारा स्टार ज्ञान वाला हुआ था। ओके, एंड जो सेकंड मोस्ट वीडियो है वो एक शॉर्ट वीडियो है जो एक मोटिवेशनल वीडियो है और जिसको मैंने प्राइवेट कर दिया है। अगेन उसका रीजन मैंने बताया कि जो मेरा एक फेल्ड यूट्यूब चैनल था जिसमें मैंने मल्टी निश पे काम किया था, यहाँ पे एक्चुअली वीडियो बनाते बनाते मुझे रियलाइज हुआ था कि मुझे थोड़े बहुत मोटिवेशनल वीडियो भी डालने चाहिए।
तो मैं वीडियोस डालने लग गया था, बट मेरे फिर मुझे इस वीडियो से, और मुझे चाहिए था उसमें थोड़े बहुत ही व्यूज हो, मैं नहीं चाहता इसमें था कि उसमें ज्यादा व्यूज हो। इसमें अचानक से वीडियो शूट कर गया और बहुत ज्यादा व्यूज इसमें आने लग गए और बहुत ज्यादा सब्सक्राइबर बनने लग गए। तब मुझे इसको प्राइवेट करना पड़ा और अब यही मोटिवेशनल वीडियो आप देखेंगे हम दीपावली ब्रांड में डाल रहे हैं। ओके, तो ये वीडियो देखो, हमने इसको प्राइवेट कर दिया। उसके बाद आप देखेंगे कि फ्री ब्लॉगिंग कोर्स पार्ट वन। अच्छा, बहुत सारे लोग मुझसे ऐसा बोलते हैं कि मैं फ्रीक्वेंटली ब्लॉग रिव्यू क्यों नहीं करता हूं, हर वीडियो मेरा ब्लॉग रिव्यू क्यों नहीं होता है, क्योंकि मैं एक टीचर हूं और मुझे पता है कि आपको ब्लॉगिंग कैसे सिखानी है। मेरे अकेले वीडियो देखने से आप नहीं सीखोगे, आप प्रैक्टिस कर करके सीखोगे। ओके, इसी तरीके से यूट्यूब में भी आप जब वीडियो बनाओगे तो प्रैक्टिस कर करके ही आप बहुत सारी चीजें सीखोगे। इसलिए मैं चाहता हूं कि मेरा कंटेंट थोड़ा सा डाइवर्सिफाई हो। मैं इसी वजह से ब्लॉग रिव्यू भी डालता हूं जिसमें आपको ब्लॉगिंग से रिलेटेड मिस्टेक्स पता चले। फ्री ब्लॉगिंग कोर्स के वीडियोस डालता हूं जो आप देख रहे हैं, सेकंड हाईएस्ट व्यूड मेरा वीडियो है पार्ट वन। आपको बेसिक्स भी पता चले ब्लॉगिंग की, क्योंकि मैं चाहता हूं कि मेरे, मैं ब्लॉगिंग को किस हिसाब से समझता हूं, मेरी अंडरस्टैंडिंग क्या है, वो सारी चीजें भी आप लोग तक पहुंचे। थर्डली, मैं जो वीडियोस डालता हूं वो डालता हूं लोगों के जो सक्सेसफुल लोग हैं उनके इंटरव्यूज। वो क्यों डालता हूं? वो इस वजह से डालता हूं कि काम करते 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 आप एक दिन डीमोटिवेट हो जाते हो, पर जैसे ही आपके पास एक सक्सेसफुल बंदा आता है आपके अंदर एनर्जी आती है, आप मोटिवेट हो जाते हो। तो आपको काम करते करते सीखते सीखते मोटिवेशन की भी जरूरत पड़ती है। तो मैं एक डॉक्टर हूं, मुझे पता है कि आपको कौन सी टॉनिक, आपको कौन सा विटामिन, आपको कौन सी दवाई किस समय पे देना है, उस हिसाब से वीडियोस आपके सामने रखे जाते हैं। प्लस मैं income report डालता हूं, मैं मंथली income report भी इस चैनल पे डालता हूं। उसका रीजन क्या है? क्योंकि भाई मोटिवेशन जो मिलता है ना वो पैसे से ही मिलता है। अगर आपको पता ही ना हो कि इस चीज में सिर्फ आप अगर पैसे की वजह से मोटिवेट होगे तो आप सक्सेसफुल नहीं हो पाओगे, पर आपको पता चलना चाहिए कि ये भी एक ऑल्टरनेटिव वे है जिसमें पैसे कमाए जा सकते हैं। मैंने नौ साल टीसीएस की नौकरी करके भी ब्लॉगिंग करी, यूट्यूब कर रहा हूं, तो ये कोई ऐसा वैसा प्रोफेशन नहीं है। पर जब आप, जब तक आपको पता ही नहीं चलेगा कि इससे पैसे आ रहे हैं तो आप मोटिवेट कैसे होगे और आप कैसे इस चीज में काम करोगे। प्लस मैं बता दूं कि इंडिया में जो मिडिल क्लास फैमिली है उसकी डेफिनेशन है कि वो आठ हजार रुपए, अगर पूरी फैमिली मिलकर आठ हजार रुपए महीना कमाती है तो उसको भारत सरकार मिडिल क्लास बोलती है। तो ब्लॉगिंग ही एक ऐसी चीज है जिसमें आप बिना इन्वेस्टमेंट के एटलीस्ट दस हजार रुपए महीना तो कमा ही सकते हो। तो कोई भी गरीब से गरीब बंदा है वो दस हजार रुपए महीना इस ब्लॉगिंग से कमा सकता है। तो मेरा मेन एम ये भी है कि ब्लॉगिंग को इंडिया के बच्चे बच्चे तक पहुंचाना और एक दिन ऐसा आए कि ब्लॉगिंग एक मेजर सोर्स ऑफ income बन जाए भारतीय इकोनॉमी की। क्योंकि ब्लॉगिंग अगर आप अभी देख रहे हो तो आपको लगता है सिर्फ भारत के ही ब्लॉग हैं, पर ऐसा नहीं है।
इंटरनेशनल ब्लॉगिंग अभी बाकी है, आप अमेरिका का कंटेंट हो गया, यूके का कंटेंट हो गया, इतने सारे देशों का कंटेंट जब लिखना चालू करोगे ना तो एक बहुत बड़ी मेजर इकोनॉमी ब्लॉगिंग भी बन सकती है इस देश में। और मैं चाहता हूं वो बने, और जिस दिन वो बने एक नाम मेरा भी हो कि हाँ Pavan Agrawal ने इंस्पायर किया था लोगों को ब्लॉगिंग करने के लिए। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप अपनी पढ़ाई लिखाई छोड़ें, इस चैनल पे बहुत सारे लोग आते हैं जो पढ़ाई लिखाई के साथ साथ पार्ट टाइम ब्लॉगिंग करते हैं, ये सारी चीजें करते हैं। तो ये मेन एम है मेरा income report डालने का। अब आप देखोगे कि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि क्यों मैं वीडियोस डेली नहीं डाल पाता। उसका बहुत बड़ा रीजन एक और है कि इतने कमेंट्स आते हैं जो मैं प्यार करता हूं और मैं उनको रिप्लाई भी करता हूं, तो बहुत सारा मेरा टाइम उन कमेंट्स को रिप्लाई करने में भी जाता है। बहुत सारे लोग मुझसे ये भी बोलते हैं कि मैं उन कमेंट्स को रिप्लाई ना करूं, पर मैं ऐसा नहीं कर सकता, मुझे वो काम बहुत अच्छा लगता है कमेंट्स रिप्लाई करने का। तो जो काम आपको अच्छा लगता है वो आपको करना चाहिए, और मुझे कमेंट्स रिप्लाई करके अच्छा लगता है तो मैं कमेंट्स रिप्लाई करूंगा। इसी वजह से थोड़ा बहुत डिले वीडियोज में हो जाता है। पर आप इंटरनेट पे लर्निंग से रिलेटेड और भी लोगों के वीडियोस हैं और अच्छे अच्छे कंटेंट क्रिएटर्स हैं, इस, अ, यूट्यूब में जाओगे उनके वीडियोस भी देख सकते हो, आपको बहुत कुछ सीखने मिलेगा। आप प्लीज नेटफ्लिक्स टाइप की चीजों में अपना टाइम वेस्ट ना करें, जो भी लर्निंग रिलेटेड वीडियोस हैं मेरे चैनल के अलावा आप उनको भी देख सकते हैं। अब मैं कुछ फ्यूचर प्लान्स भी आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगा कि अभी तो आप देख रहे हैं कि हमने कैसा काम किया, सारी चीजें करी, प्लस है ना फ्यूचर में मैं, अगर आप लोगों ने Shark Tank का नाम सुना है, प्लीज कमेंट करके बताएं आप लोगों ने सुना है कि नहीं सुना है। मैं उसी टाइप का एक एनवायरनमेंट क्रिएट करना चाहता हूं Blog Tank में। तो कैसे होगा, क्या होगा, अभी हम, मैं और मेरी पूरी टीम उसमें ब्रेनस्टॉर्मिंग कर रही है कि जिसमें जो ब्लॉगर भी हो उसको पूरा का पूरा पूरी दुनिया के सामने एक शोकेस करने का मौका मिले और लोग बिडिंग करें उसके ब्लॉग में कि वो कितने में खरीद सकते हैं, कितने में बेच सकते हैं। तो इस टाइप का पूरा एक एनवायरनमेंट क्रिएट करना चाहता हूं। ये मेरा फ्यूचर गोल है। भले 2022 में ना हो पाए पर आगे जाके मैं Blog Tank नाम की कोई चीज बनाऊंगा। प्लस मैं फ्री वर्कशॉप, सारी चीजें जो, जो होने वाली है वो फ्री ही होना चाहती है। मैं कुछ फ्री वर्कशॉप भी करना चाहता हूं, आप लोगों के साथ डायरेक्ट इंटरेक्ट करना चाहता हूं। बट अभी सिंस ये, अ, कोरोना का टाइम चल रहा है तो हम, मैं मिल नहीं पा रहा हूं, नहीं तो मैं मीटअप्स करना चाहता हूं, मैं फ्री वर्कशॉप्स करना चाहता हूं, मैं लोगों को बुलाना चाहता हूं, मैं उनसे इंटरेक्ट करना चाहता हूं। तो ये भी मेरे फ्यूचर गोल्स में से कुछ हैं। अब इतनी सारी कहानी सुनाने के बाद मैं कुछ अपने ब्लॉग्स का डेटा भी आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगा जो कि 2021 में एक्चुअली हमारे साथ स्टार्ट हुए। एक ब्लॉग ये है rgavp.org, इसके बारे में हमने कभी भी बात नहीं करी थी, मतलब बताया है मैंने, मैंने बोला था कि मैंने जो 44,000 रुपीस का जो गवर्नमेंट Expired Domain लिया था वो ये है, ठीक है। तो इस वीडियो में <laughs> आपको income report के साथ ये भी सारी चीजें पता चल गई। तो आप देखेंगे कि इसमें मंथ एंड मंथ ग्रोथ कैसी है। अगर मैं इसको करंट अभी, अ, डेटा अगर आपको दिखाऊं कि कितना है, तो मैक्सिमम आप देखेंगे 840 व्यूज गए हैं, 500 गए हैं, ज्यादा डेटा नहीं है, थोड़ी बहुत ग्रोथ हो रही है अगर हम मंथ ऑन मंथ देखें। दिसंबर मंथ मेरा सबसे अच्छा रहा है, बट ऐसा कोई एक्सपोनेंशियल ग्रोथ नहीं। इनफैक्ट मैंने अभी इसमें एडसेंस भी नहीं डाला है, इतने कम पेज पेज व्यूज हैं। तो कुछ लोग हैं जो ऐसा सोचते हैं कि Expired Domain हम ले लें या गवर्नमेंट Expired हम डोमेन ले लें तो हमारा शॉर्ट शॉर्ट सक्सेस होने का चांस है। तो मैं <laughs> नहीं मानता कि मैं ब्लॉगिंग नहीं कर सकता हूं, मैं कर सकता हूं ब्लॉगिंग। हम नए ब्लॉग चला लेते हैं, बट ये गवर्नमेंट Expired Domain जिसका काफी अच्छा डीएपी है, इनफैक्ट 44,000 में हमने लिया था, सारी चीजें हमने कर ली, तो ये सक्सेसफुल नहीं हो पाया। तो ये भी आपको दिखाता है कि सिर्फ प्लीज उन सब चीजों में पैसे वेस्ट ना करें, क्योंकि बहुत लोग मुझे है ना ईमेल भी करते हैं कि सर देखिए इसका डीए इतना, इसका पीए कितना, क्या मुझे लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। भाई सब कुछ अच्छे होने से भी कुछ नहीं होता है। गवर्नमेंट Expired Domain आप कितनी भी रिसर्च कर लो, एक सट्टा है, ठीक है, आप उसमें फेल हो सकते हो, ठीक है। तो ये पूरा मैंने आपको गवर्नमेंट Expired Domain जो मैंने बोला था कि एक दिन में आपको सारा डेटा रिवील करूंगा, तो ये भी मैंने आज रिवील कर दिया। उसके बाद आता है पीएम मोदी योजना डॉट ओ आर जी। Spelling पे ध्यान दीजिए, दीजिएगा कि पीएम मोदी योजना डॉट ओ आर जी है ये। ये कौन सा ब्लॉग है? जो मेरा फ्री ब्लॉगिंग कोर्स का वीडियो देखते हैं उन्हें पता होगा कि मैंने आ, मैं इकलौता शायद एक ऐसा इंसान हूं जिसने कहा था कि फ्री ब्लॉगिंग कोर्स में हम आपके सामने एक ब्लॉग भी बनाएंगे और उसको आपको चला के भी दिखाएंगे कि डे टू डे कैसा चलता है। अगर आप प्लीज इसमें नहीं जाते हो ब्लॉग में तो इसको आप बुकमार्क कर लें, क्योंकि हमारी टीम इसमें एक्टिवली काम करती है, तो आपको पता चलेगा कि हमारी टीम एक नए ब्लॉग पे कैसे काम करती है। अब इसका अगर हम मैं मंथ ऑन मंथ इसका डेटा दिखाऊं, आप देखें, ये देखें कि क्या गवर्नमेंट Expired Domain और आ, काम करेगा ऐसा। ये ग्रोथ आप देख रहे हैं बिल्कुल कंसिस्टेंट है और ऊपर है, ऐसी ऐसी तरीके से काम करता है। और नए ब्लॉग बना के आप काम करोगे तो टाइम लगता है। हमने हमारे जैसे लोगों को भी नए ब्लॉग बना के चलाने में टाइम लगता है। आप देखेंगे दिसंबर में दस हजार पेज व्यूज इसमें ऑलरेडी हो चुके हैं। तो इस ब्लॉग को भी प्लीज चेकआउट करें, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है ये। उसके अलावा Deepawali SEO tips, Deepawali SEO tips भी अगर आपको पता होगा कि ये जो हमारा मेन चैनल है, यही सेम कंटेंट हम क्या करते हैं कि इससे रिलेटेड हमने ब्लॉग बना दिया है और ये पूरा का पूरा ब्लॉग भी का डेटा मैं टाइम टू टाइम पे आपको दिखाना चाहता रहता हूं। तो इसमें भी कंसिस्टेंटली आप देख रहे होंगे कि 1000 पेज व्यूज के आसपास इसमें आ रहे हैं। तो ये कुछ डेटा भी जो हमने 2021 में जो हमारे कुछ ब्लॉग्स थे जो स्टार्ट किए थे उनका डेटा भी आप लोगों के सामने शेयर करना जरूरी था, जो मैंने दिखाया। अब हम आते हैं मेन हमारा अर्निंग पे, जो हमारा यूट्यूब चैनल था learn and earn with Pavan Agrawal, उसकी अर्निंग कितनी थी। तो हम स्टार्ट करते हैं जनवरी से। जब हमने ये चैनल चालू किया तो जनवरी में हम देखेंगे सिर्फ पांच हमने वीडियो डाले, शॉर्ट्स एक भी नहीं था, व्यूज हमारे 120,000 आ गए। इनिशियली एकदम से इतने व्यूज आने का रीजन ये था कि उसी समय थर्ड जैन को आई थिंक 2021 को सतीश भाई के पे मेरा एक वीडियो पब्लिश हुआ था, जो कि काफी लोगों ने काफी पसंद किया था। उसी वजह से इनिशियल जो ट्रैफिक था, इनिशियल व्यूज थे मेरे पास आए। ओके, ये एक काइंड ऑफ बैकलिंक भी होता है जो कि ब्लॉगिंग में चलता है, जो कि आपको दिखता है, टूल्स दिखाते हैं, पर यूट्यूब में भी ये एक बैकलिंक था जिससे मुझे इनिशियल थ्रस्ट मिला। और उसके बाद जो मैंने अपने कंटेंट में कंटिन्यूटी और जो भी सारी चीजें मेरे प्रॉब्लम्स हुई थी कि कंसिस्टेंसी, फेस दिखाना और जो भी सारे इश्यूज थे वो सारे सॉल्व करके फिर मैंने आगे बढ़ा इसमें। तो हमारे करीब करीबन 120 के व्यूज तब आए, 8.7 थाउजेंड सब्सक्राइबर बने। एडसेंस जीरो था। एडसेंस हमारा कुछ ही दिन में हम एलिजिबल हो गए थे इस चैनल के लिए, पर हमने अप्लाई नहीं किया था, बहुत सारे रीजन मैं बता चुका हूं। तो एडसेंस में जीरो है, अफिलिएट्स में जीरो है, स्पॉन्सरशिप में जीरो है, सब टोटल जीरो ही है हमारा। जनवरी में हमारी टोटल जीरो अर्निंग हुई थी। ओके, फरवरी में आते हैं तो हमने छह वीडियो पब्लिश करे थे, यहाँ पर शॉर्ट्स एक भी नहीं डाला था। आप देखेंगे व्यूज बढ़ गए हमारे 123 के, मतलब 1.23 लैक्स, सब्सक्राइबर 3.7 बढ़े, एडसेंस 0 0 0 0 0। फरवरी तक हमारे इस चैनल से जीरो अर्निंग थी। ओके, मार्च में हम आए, अगेन हमने छह वीडियो डाले। आप देखेंगे कंसिस्टेंसी हमारी ऑलमोस्ट वैसी ही रहने वाली है। शॉर्ट्स में जीरो, व्यूज हमारे करीब करीब एक लाख, सब्सक्राइबर हमारे घट रहे हैं, आप देखोगे 8.7, 3.7 और 2.5 हुए, है ना। पर इस महीने हमने एडसेंस इसमें अनेबल कर दिया। क्यों किया था इस महीने, काफी वीडियोस में बता चुका हूं तो यहां नहीं बताना चाह रहा। तो हमारे करीब 130 डॉलर्स आ गए थे। अफिलिएट भी हमने इसी महीने से चालू किया था तो हमारे 52 डॉलर्स की अफिलिएट income हो गई। पहली स्पॉन्सरशिप भी हमारी इसी महीने हमें मिली थी तो हमें 500 डॉलर आए। टोटल हमने 682 डॉलर कमाए और इस महीने पहला ऐसा महीना था जो हमने कमाए और पहले महीने में ही हमें 51,000 रुपीस की अर्निंग हुई। तो मार्च महीना हमारे इस चैनल के लिए पहला प्रोडक्टिव महीना था अर्निंग के पर्सपेक्टिव से। अब हम अप्रैल में जाएंगे, छह वीडियो हमने डाले, शॉर्ट्स एक भी नहीं डाला। 140 के हमारे व्यूज आए, व्यूज सबसे ज्यादा अभी तक इसमें आए अगर आप पहले महीनों में कंपेयर करेंगे। सब्सक्राइबर उतने हमारे नहीं बढ़े। एडसेंस से आप देखेंगे 231 आए, अफिलिएट से 94 डॉलर्स आए, स्पॉन्सरशिप से हमें कुछ मिला नहीं। 325 डॉलर की हमारी टोटल अर्निंग हुई और चौबीस हजार रुपए हमने इस महीने कमाए। तो हमारी अर्निंग देखेंगे पिछले महीने से आधी हो गई। ओके, अब मई में जब हम आते हैं, अगेन हमने छह वीडियो डाले, दो शॉर्ट्स मैंने इस बार इस चैनल पे ट्राई किए, क्योंकि मैं बार बार बोलता रहता था कि शॉर्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, तो मैंने कहा चलो मैं भी ट्राई करता हूं। तो दो शॉर्ट्स मैंने इस बार ट्राई किए, व्यूज अगेन हमारे उतने ही आ गए 140 के के आसपास, सब्सक्राइबर हमारे 1.9 थाउजेंड बढ़े, एडसेंस से हमने इस महीने 209 डॉलर्स कमाए, अफिलिएट से 136 डॉलर्स आए हमारे, स्पॉन्सरशिप इस महीने हमने किया नहीं और टोटल हमें 345 डॉलर्स की income हुई जो कि अगेन 25,000 थी। अगेन हमने उतने ही पैसे कमाए जितने पहले कमाए थे अप्रैल महीने में।
जून जो महीना था ये चेंज करने वाला था हमारे पूरे यूट्यूब चैनल को। सबसे पहला महीना जो चेंज हुआ था वो अप्रैल था, क्योंकि हमें एक तगड़ा बैकलिंक मिला था। जून में हमारा एक वीडियो फट पड़ा। कब कौन सा वीडियो आपका यूट्यूब में फट पड़े कोई भरोसा नहीं, इसलिए कंसिस्टेंसी आपको अपनानी चाहिए। आप ये देखेंगे छह महीने में ऑलमोस्ट हमारे ना के बराबर सब्सक्राइबर बढ़ रहे थे, ती चार महीने में, सॉरी फरवरी मार्च, अब हाँ चार महीने में, बट हमने पेशेंस नहीं लूज किया, हम क्वालिटी कंटेंट बनाते रहे। अगेन छह वीडियो डाले थे हमने, इसमें हमारे देखेंगे हाफ मिलियन व्यूज आए इस महीने, सत्रह हजार आज तक के सबसे ज्यादा पर मंथ सब्सक्राइबर हमारे जून में बने। 951 डॉलर्स हमने एडसेंस से कमाए, ऑब्वियसली व्यूज ज्यादा होंगे तो एडसेंस आ जाएगा। 361 डॉलर्स हमने अफिलिएट से कमाए इस महीने, हमें एक स्पॉन्सर मिल गया 500 डॉलर्स। 1812 डॉलर हमने टोटल कमाए और हमारे टोटल कितने हो गए ये एक लाख पैंतीस हजार। ये पहला ऐसा महीना था जो हमने लाख रुपए क्रॉस किया अपनी टोटल अर्निंग में। अब हम आते हैं जुलाई महीने में। जुलाई में अगेन हमने छह वीडियो डाले, शॉर्ट्स एक भी नहीं था। अगेन हमारे 5.5 लाख मतलब हाफ मिलियन के आसपास हमारे व्यूज आए, 13,000 सब्सक्राइबर आए, पिछले महीने से थोड़े से कम हो गए पर ये सेकंड हाईएस्ट थे। $1000 पर मंथ वाला जो माइलस्टोन है एडसेंस का वो इस महीने जुलाई में हमारा अचीव हुआ। अफिलिएट में अभी तक की हाईएस्ट एवर अर्निंग हुई $835, $1000 की हमें स्पॉन्सरशिप मिली। टोटल हमारे 2898 डॉलर्स कमाए और ये पहला महीना था जब हमने 2 लाख रुपए का माइलस्टोन अचीव किया। अब नेक्स्ट मंथ में हम आते हैं अगस्त में, अगेन हमने 6 वीडियो डाले, एक भी शॉर्ट नहीं डाला। थोड़े से व्यूज हमारे कम हुए पिछले महीने के कंपैरिजन में, 4 लाख व्यूज हुए, सब्सक्राइबर और थोड़े से कम हो गए 8,000। 894 डॉलर्स थोड़े से हमारे एडसेंस पिछले महीने से कम हुए, 970 डॉलर्स हम अफिलिएट से कमाने लग गए, 1000 डॉलर की हमें स्पॉन्सरशिप मिली। टोटल हमारे 2864 डॉलर्स आए एंड टू वन दो लाख, फिर से ये दूसरा ऐसा महीना था जब हमने 2 लाख का माइलस्टोन अचीव किया अर्निंग में इस चैनल से। अब हम सितंबर महीने पे आते हैं तो 5 वीडियो हमने इस महीने पब्लिश किए, और क्योंकि 5 वीडियो किस लिए वजह से, क्योंकि 2 शॉर्ट्स आ गए थे इसमें, और अगेन करीब करीब 4 लाख के आसपास हमारे व्यूज आए, 8 लाख हमारे सब्सक्राइबर ऐड हुए, 882 डॉलर्स हमने एडसेंस से कमाए। बहुत ज्यादा सेल हुई हमारी 1612 डॉलर की। आप देखेंगे जो हमारी अफिलिएट सेल्स हैं वो इंक्रीज होती जा रही है month on month. Okay, views हमारे शायद इतने इंक्रीज नहीं हो रहे हैं, पर हमारी अफिलिएट सेल्स इंक्रीज होती जा रही है क्योंकि ट्रस्ट लेवल जो है वो और ज्यादा बढ़ता जा रहा है। 1000 डॉलर्स हमारी स्पॉन्सरशिप से आए, टोटल 3494 डॉलर्स के आसपास हमें Total income हुई और दो लाख बासठ हजार कुल हमने पैसे कमाए। अब ये जो थोड़ा बहुत वेरिएशन है, थोड़े बहुत रुपए में वेरिएशन ऊपर नीचे होता रहता है। जब हमने income report हमारी पुरानी बनाई थी उसका बहुत बड़ा रीजन ये है कि कई क्या होता है कि हमें पैसे कम मिलते हैं। हमने आपको अभी बता तो दिया कि अभी पैसे मिल रहे हैं, पर पैसे हमें दो ढाई महीने बाद मिलता है और इस टाइम पे अगर कोई हमारा कैंसिल कर देता अफिलिएट तो हमारे पैसे भी चले जाते हैं, इसलिए पैसे थोड़े बहुत ऊपर नीचे होते हैं। अक्टूबर महीने में आते हैं तो अगेन हमने छह वीडियो डाले, एक शॉर्ट डाला, चार लाख से ऊपर हमारे व्यूज आए, पांच हजार हमारे सब्सक्राइबर ऐड हुए, 693 काफी कम हमारी एडसेंस की रेवेन्यू ही पिछले पांच छह महीनों में काफी कम थी ये। पर अफिलिएट से हमने, अच्छा अफिलिएट भी हमें ये एक पैसा महीना था जब हमारी अफिलिएट सेल्स भी कम हुई, पर हमें स्पॉन्सर्स इस बार ज्यादा मिल गए और थ्री टू फाइव सिक्स की हमने टोटल हमारी रेवेन्यू हुई, जो कि अगेन दो लाख चवालीस हजार हो गया। तो आप देख रहे हैं कंटिन्यूसली ये चौथा महीना था हमारा जब हम दो लाख से ऊपर वाली हम सेल्स फिगर पे आ गए। अच्छा, एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस समय होस्टिंग से रिलेटेड हर कंपनी मेरे पीछे पड़ी हुई है और हर कंपनी चाहती है कि मैं उसका ब्रांड प्रमोट करूं, पर मैं ब्रांड सिर्फ वही प्रमोट कर रहा हूं जो मुझे पता है कि आप लोगों को जिससे नुकसान ना हो, आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ फायदा हो। इनफैक्ट जो मैं ब्रांड प्रमोट कर रहा हूं उससे मुझे सबसे कम अर्निंग हो रही है। अगर मैं यहीं कोई दूसरा ब्रांड प्रमोट करने लग जाऊं ना, तो जो आपको अर्निंग दिख रही है ना उससे पांच गुना ज्यादा मेरी अर्निंग हो जाएगी। पर मैं सिर्फ अभी के इनिशियल लालच के चक्कर में आपका नुकसान नहीं करना चाहता, क्योंकि मुझे आप लोगों का ट्रस्ट भी हमेशा बना के रखना है। ये चैनल मुझे एक दिन नहीं चलाना है, ये चैनल मुझे जिंदगी भर चलाना है, तो ट्रस्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब नवंबर महीने में आते हैं। ये नवंबर महीना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था मेरे लिए, क्योंकि सेल्स आप देखेंगे तो छप्पड़ फाड़ हुई थी। छह वीडियो हमने इसमें डाले, शॉर्ट्स हम बहुत ज्यादा डालने लगे इस महीने, चार हमने शॉर्ट्स डाले जिसमें से एक शॉर्ट्स में फिर मैंने प्राइवेट भी कर दिया। आप व्यूज देखेंगे कि बहुत तगड़े व्यूज आए थे, highest ever per month views हमारे इसी महीने आए थे। सात हजार सब्सक्राइबर हमारे बढ़े, एट हंड्रेड सेवेंटी थ्री डॉलर्स हमने कमाए। अच्छा, व्यूज ज्यादा हैं और अर्निंग कम हुई क्योंकि व्यूज इस बार शॉर्ट्स वाले वीडियो से ज्यादा आए थे। अफिलिएट से ताबड़तोड़ सेल हुई हमारी, तीन हजार दो सौ अट्ठारह डॉलर्स की सेल हुई। स्पॉन्सरशिप भी हमें बहुत मिली, दो हजार डॉलर की मिली। टोटल हमारी अर्निंग हुई सिक्स थाउजेंड नाइंटी वन डॉलर्स। अच्छा, इसमें पूरी जो अब मैं अर्निंग दिखा रहा हूं इसमें छोटे मोटे अफिलिएट अभी मैंने हटा दिए हैं, जो बड़े बड़े मोटे मोटे अफिलिएट हैं वही अकेले डाल रहा हूं। तो टोटल हमारी अर्निंग हो गई साढ़े चार लाख रुपए। तो ये पहला महीना था जब ऑलमोस्ट हमने पांच लाख रुपए के माइलस्टोन को टच किया। आप देख रहे हैं कि कैसे कैसे हमारी रेवेन्यू बढ़ती जा रही है। अब ये आखिरी महीना आ गया हमारा दिसंबर महीना, और इसमें सिर्फ पांच ही वीडियो मैंने डाले हैं। और अच्छा, आप कंसिस्टेंसी, पांच पांच वीडियो मैंने डाले हैं, जीरो शॉर्ट्स हैं, करीब करीब छह लाख के आसपास व्यूज हैं, नौ हजार सब्सक्राइबर हमारे बढ़े, सबसे ज्यादा पर मंथ एडसेंस की रेवेन्यू हमारी इस महीने हुई, सबसे ज्यादा अफिलिएट सेल्स हमारी इस महीने हुई। स्पॉन्सरशिप से हमने सिर्फ हजार डॉलर लिए क्योंकि मैंने कम स्पॉन्सर लिए इस महीने, और टोटल हमारी जो अर्निंग हुई वो highest ever per month earning हमारी इस चैनल से हुई 6195। और हमने टोटल जो I N R में पैसे कमाए वो चार लाख चौसठ हजार। अभी मैं जो सारे कैलकुलेशंस कर रहा हूं I N R की सेवेंटी फाइव रुपीज के हिसाब से कर रहा हूं। ये अमाउंट ऊपर नीचे होता रहता है तो आप उस हिसाब से ये प्राइस भी थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चलता रहेगा। अब मैं एक चीज और बताऊंगा अर्निंग के पर्सपेक्टिव से, आप चार्ट देखेंगे कि ये हमारे चैनल की अर्निंग कैसे भागी है। पहले महीने जीरो जीरो, ये फिर थोड़ी कम हुई, ये भाग रही है, ये भाग रही है, यहाँ भाग रही है, यहाँ भाग रही है। नवंबर की जब income report मैंने बताई बनाई थी तब मैंने कहा था कि शायद इससे ज्यादा ना हो अभी कुछ टाइम तक, पर अगले ही महीने उससे भी ज्यादा हो गई क्योंकि अमाउंट बहुत ज्यादा है। मैंने खुद नहीं सोचा था कि इस चैनल से इतने रुपए आने लग जाएंगे, मैं फ्रैंकली आपको बता रहा हूं, क्योंकि व्यूज इतने आते नहीं थे। मैंने सुन रखा था कि अफिलिएट से बहुत ज्यादा पैसे आते हैं, अफिलिएट पे मैंने ज्यादा काम कर नहीं रखा था, बट जब आए तो मैं भी बहुत चक्का रह गया। तो ये सारी चीजें हैं जो मैंने आपके सामने क्रिस्टल क्लियर करके पूरी अपनी 2021 की अर्निंग रिपोर्ट डाल दी। 2021 में एक सिर्फ न्यू ईयर रेजोल्यूशन की वजह से मेरी लाइफ चेंज हो गई थी। तो आप भी प्लीज लाइफ में कुछ ना कुछ रेजोल्यूशन लें, पढ़ाई से रिलेटेड लें, स्पोर्ट्स से रिलेटेड लें, लर्निंग से रिलेटेड लें, कुछ ना कुछ न्यू ईयर रेजोल्यूशन लें और उस पर काम करें, एक्ट करें। आप देखेंगे कंसिस्टेंसी भी मैंने पूरी अपनाई, मैंने चेहरा दिखाया, मैंने कैसे बताया कि कैसे कुछ फेल्ड यूट्यूब चैनल के कारण आज जो अर्निंग हमारी ये हो रही है, तो बहुत बड़ा जो क्रेडिट जाता है उन फेल्ड यूट्यूब चैनल्स को और फेल्ड ब्लॉग्स को जाता है। तो फेलियर से ना डरें, मेहनत करते रहें, क्योंकि फेलियर ही एक ऐसी चीज है जो आपको सिखाती है। तो अगर आप मेरा चेहरा पहली बार देख रहे हैं तो मैं हूं Pavan Agrawal और ये मेरा चैनल है learn and earn with Pavan Agarwal. यहां पर मैं ब्लॉग रिव्यू करता रहता हूं। अगर आपको भी अपना ब्लॉग रिव्यू करवाना है तो आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। प्लस मेरी फ्री ब्लॉगिंग कोर्स की सीरीज चल रही है, बहुत सारे लोगों को बहुत फायदा हो रहा है, तो प्लीज उसको भी चेकआउट जरूर करें। और अगर आपने यहां तक इतना लंबा वीडियो हमारा देख लिया है तो thank you very much. Video को लाइक जरूर करें, वीडियो को शेयर करें और हमारे channel learn and earn with Pavan Agarwal को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.